Welcome to STEP UP IAS, स्वागत है आप सभी लोगों का Prelims Smasher Series में। आज हम इस सीरीज का Indian Polity से संबंधित पांचवा लेक्चर कंटिन्यू करेंगे। आगे बढ़ते हैं, ये है बातें इंस्टीट्यूशनल इंफॉर्मेशन से संबंधित। आप हमें पर्सनल गाइडेंस के प्रोग्राम के लिए भी अप्रोच कर सकते हैं, जहां पर आपको एक एक्सपर्ट कोच दिए जाते हैं जो कि बहुत ही इफेक्टिव तरीके से आपकी तैयारी करवाते हैं। वो आपको एक प्लान सेट करके देते हैं, आपको टारगेट दिया जाता है जिसे आप अचीव करते हैं। आप जो कुछ भी पढ़ते हैं उसे ऐसी एक टाइम मैनेजमेंट डायरी में मेंशन करते हैं और जब भी कोच से मिलते हैं तो इस डायरी के साथ मिलते हैं। अगर आप ऑनलाइन में हैं तो मॉर्निंग में 10 बजे आपको अपनी कोच, ये जो डायरी है उसको सेंड करना होता है, और अगर आप ऑफलाइन में हैं तो डायरी के साथ कोच से बात करते हैं। कोच की टाइमिंग फिक्स होती है, वेदर इट इज़ ऑनलाइन और ऑफलाइन। प्रोग्राम ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों अवेलेबल है। अगर आप फर्दर डिटेल्स चाहते हैं तो इन नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आइए हम आगे बढ़ते हैं। आज हम Indian Polity में बात करने वाले हैं Majorities के बारे में। देखिए, Majorities काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं समटाइम्स, क्योंकि हमें क्लियर स्ट्रक्चर नहीं पता होता, और कई बार यूपीएससी ने मेजॉरिटी पर क्वेश्चन पूछा है जिसमें लोग कंफ्यूज हो चुके हैं। टेस्ट सीरीज में ये क्वेश्चंस आपको अक्सर मिलते हैं। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल होते हैं अगर आपका कॉन्सेप्ट मेजॉरिटी के संबंध में क्लियर हो, लेकिन अगर ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो चीज़ों को समझना काफ़ी मुश्किल हो जाता है और क्वेश्चंस अक्सर गलत हो जाते हैं। अगर आप बेहतर तरीके से इसकी समझ को विकसित कर लेते हैं तो काफ़ी एडवांटेज में रहेंगे और चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं। देखिए, जो हम मेजॉरिटी की बात करने वाले हैं, मेजॉरिटी का मतलब ये है कि किस मेजॉरिटी का इस्तेमाल करके कौन से बिल किस स्थिति में पास किए जाते हैं हमारी पार्लियामेंट के द्वारा, या फिर किस मेजॉरिटी से सरकारें बनती हैं। ओवरऑल हमारी पूरी पॉलिटी में कितने तरीके की Majorities का इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए, बेसिकली अगर आप कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के लिए जानना चाहें तो चार तरीके की Majorities का इस्तेमाल Indian Polity में किया जाता है, भारतीय राज्य व्यवस्था या फिर इंडिया के पॉलिटिकल सिस्टम में किया जाता है। पहली मेजॉरिटी है सिंपल मेजॉरिटी, दूसरी मेजॉरिटी है एब्सोल्यूट मेजॉरिटी, तीसरी मेजॉरिटी है इफेक्टिव मेजॉरिटी और चौथी मेजॉरिटी है स्पेशल मेजॉरिटी। देखिए, चारों मेजॉरिटी की अभी हम बात कर रहे हैं। ये चौथी मेजॉरिटी है स्पेशल मेजॉरिटी। इसके फर्दर चार टाइप्स होते हैं जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आइए एक एक करके हम देखेंगे, एंड प्लीज आप लोग एक एक बात को बहुत अच्छे से याद रखने का प्रयास करिएगा, नहीं तो सब कुछ मिक्स हो जाएगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। ये हम बात करते हैं सिंपल मेजॉरिटी के बारे में। देखिए, सिंपल मेजॉरिटी का मतलब होता है 50% of members present and voting. मतलब किसी भी हाउस में, चाहे वो पार्लियामेंट हो या फिर स्टेट लेजिस्लेचर्स हो, वहां पर जितने एमपीज या एमएलए उपस्थित हैं और वो लोग वोट भी कर रहे हैं, उसका 50% प्लस वन को सिंपल मेजॉरिटी कहा जाता है। इस मेजॉरिटी को फंक्शनल मेजॉरिटी या फिर वर्किंग मेजॉरिटी के नाम से भी जाना जाता है। इसे फंक्शनल मेजॉरिटी या फिर वर्किंग मेजॉरिटी क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस मेजॉरिटी का इस्तेमाल बहुत ही फ्रिक्वेंटली पार्लियामेंट्री बिजनेसेस को कंडक्ट करने के लिए किया जाता है। इसका मतलब यह है कि जो कोई भी काम पार्लियामेंट में या फिर स्टेट लेजिस्लेचर्स में होते हैं वो ज्यादातर सिंपल मेजॉरिटी से ही किए जाते हैं। देखिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको यहां बताने वाला हूं सिंपल मेजॉरिटी के बारे में, वो ये है कि अगर पार्लियामेंट में किसी काम के लिए किसी भी स्थान पर स्पेसिफाई अगर नहीं किया गया है कि किस मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाएगा, तो वहाँ यह मान लिया जाता है कि सिंपल मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाएगा। आप इस लाइन पर डबल स्टार लगा लीजिए बिकॉज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है यूपीएससी में भी और टेस्ट सीरीज में तो ये लाइन आपको मिलेगी ही मिलेगी। फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर हमारे संविधान में किसी स्थान पर यह स्पेसिफाई नहीं किया गया है कि किस मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाएगा, तो ये अंडरस्टूड होगा, ये मान लिया जाएगा कि सिंपल मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाएगा। सिंपल मेजोरिटी को और बेहतर तरीके से समझने के लिए हम एग्जाम्पल ले लेते हैं और हम एग्जाम्पल लेते हैं लोकसभा का। मान लीजिए, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि लोकसभा की जो टोटल स्ट्रेंथ होती है दैट इज 545, 545। चलिए मान लिया कि 45 लोग एब्सेंट हैं, मतलब 45 लोग सदन में नहीं आए हैं, ठीक है। अब जो लोग, मतलब 500 लोग जो उपस्थित हैं, उसमें से 100 लोगों ने एब्सटेन किया, उन्होंने कहा कि हम इस इशू पर वोट नहीं करेंगे। मतलब प्रेजेंट और वोटिंग कितने लोग हुए? 400 लोग ऐसे हैं जो प्रेजेंट भी हैं और वोट भी कर रहे हैं। अब हमने देखा कि सिंपल मेजोरिटी का मतलब होता है 50% प्लस वन, 400 का 50% होगा 200 और प्लस वन आप कर दीजिए तो सिंपल मेजोरिटी इस केस में क्या हुई? 201। मतलब कोई भी अगर काम करना है तो 201 लोग अगर उसके लिए वोट कर देते हैं तो वो काम हो जाएगा। ऑर्डिनरी बिल जो पास किए जाते हैं वो सिंपल मेजोरिटी से ही पास किए जाते हैं दोनों हाउसेस में, उसके बाद प्रेसिडेंट के असेंट के लिए उन्हें भेज दिया जाता है। अब आइए कुछ कंडीशंस देखते हैं जहां पर सिंपल मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है। अगर कोई ऑर्डिनरी बिल पास करना है, मनी बिल पास करना है या फिर फाइनेंशियल बिल पास करना है तो वहां पर सिंपल मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए सिंपल मेजोरिटी, क्योंकि सरकार जो बनती है उसके पास सिंपल मेजोरिटी तो एटलीस्ट होती ही होती है, तो वो अपना काम अच्छी तरीके से कर सकें, इसलिए उनको पैसे पार्लियामेंट से ग्रांट करवाने में दिक्कत ना हो, इसीलिए सिंपल मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है ऑर्डिनरी बिल, मनी बिल और फाइनेंशियल बिल के संबंध में। इनफैक्ट मनी बिल के संबंध में तो राज्यसभा को बहुत विशेष अधिकार भी नहीं होते। दूसरी बात, अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास किया जा रहा है, एडजॉर्नमेंट मोशन पास किया जा रहा है, सेंसर मोशन पास किया जाना है या फिर कॉन्फिडेंस मोशन पास किया जाना है, तो भी सिंपल मेजोरिटी का ही प्रयोग किया जाता है। पॉइंट टू बी नोटेड, ये मोशन से याद रखिए, no confidence motion, adjournment motion, censure motion और कॉन्फिडेंस मोशन, इन सभी में सिंपल मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है। तीसरी बात, वाइस प्रेसिडेंट का जो रिमूवल होता है, आप सभी लोग जानते हैं, उसकी प्रक्रिया को लोकसभा में शुरू नहीं किया जा सकता, उसकी प्रक्रिया हमेशा राज्यसभा में शुरू होती है और वहां पर इफेक्टिव मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जब वहां से वो प्रपोजल पास होकर लोकसभा में आता है तो लोकसभा को उस प्रस्ताव को महज सिंपल मेजोरिटी से पास कर देना होता है। बिकॉज देखिए आर्टिकल 67 बी में बहुत स्पेसिफाई नहीं किया गया है कि लोकसभा किस मेजोरिटी से उसे पास करेगी। उन्होंने सिर्फ इतना लिख दिया कि लोकसभा की उस पर सहमति होनी चाहिए। लोकसभा की सहमति होने का साफ मतलब है कि सिंपल मेजोरिटी से उस प्रस्ताव को पास किया जाएगा। तो वाइस प्रेसिडेंट का जो रिमूवल होता है उसको लोकसभा में सिंपल मेजोरिटी से पास किया जाता है। राज्यसभा से कंफ्यूज मत करिएगा, राज्यसभा में इफेक्टिव मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब देखिए, अगर फाइनेंशियल इमरजेंसी को डिक्लेयर करना है तो वहां पर भी सिंपल मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है। अगर स्टेट इमरजेंसी को इंपोज करना है, जिसे आप प्रेसिडेंट रूल के नाम से भी जानते हैं, तो वहां पर भी सिंपल मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है। स्पीकर, डिप्यूटी स्पीकर जो लोकसभा के हैं या फिर स्टेट लेजिस्लेचर के हैं, उनका अगर इलेक्शन किया जाना है, उनको चुना जाना है, तो उस स्थिति में भी सिंपल मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल जो आर्टिकल 368 में मेंशन किया गया है, जहां पर स्टेट्स का रेटिफिकेशन भी रिक्वायर्ड होता है, जो कि हमारे स्पेशल मेजोरिटी का चौथा टाइप है, जिसके बारे में हम बिल्कुल एंड में डिस्कशन करेंगे इसी लेक्चर में। उसके लिए देखिए, जब वो बिल राज्यों के पास जाता है तो राज्यों को उसे सिंपल मेजोरिटी से पास करना होता है। ये जो क्वेश्चन है इसे 2015 में यूपीएससी Prelims में पूछ भी चुकी है कि जब स्टेट के रेटिफिकेशन के लिए कोई बिल जाता है तो वो किस मेजोरिटी से उसे पास करते हैं, तो ऐसे बिल को सिंपल मेजोरिटी से पास किया जाता है, ये बात आप याद रखेंगे। तो ये बातें हमने करी सिंपल मेजोरिटी के बारे में। अब आइए बात करते हैं एब्सोल्यूट मेजोरिटी के बारे में। एब्सोल्यूट मेजोरिटी का मतलब होता है 50% of total membership of the house. मतलब जिस हाउस में प्रपोजल रखा गया है उस हाउस में जितने मेंबर हैं उनका 50%। प्रेजेंट और वोटिंग की बात नहीं हो रही है। देखिए सिंपल मेजोरिटी में प्रेजेंट एंड वोटिंग की बात हो रही थी, यहां पर 50% ऑफ टोटल। एग्जांपल लीजिए, 545 सपोज करिए कि लोकसभा की टोटल स्ट्रेंथ है, तो उसका 50% ऑफ टोटल का क्या मतलब होगा, 273। मतलब 273 लोग जब तक वोट नहीं करेंगे तब तक उस प्रस्ताव को पास नहीं किया जाएगा। कंफ्यूज नहीं करेंगे, सिंपल मेजोरिटी का मतलब है 50% प्लस 1 प्रेजेंट एंड वोटिंग, जबकि एब्सोल्यूट मेजोरिटी का मतलब है 50% of total not present and voting. Present हो ना हो, वोट कर रहे हो ना कर रहे हो, सीट वैकेंट भी हो तो चलेगा, लेकिन हमें टोटल मेंबरशिप का 50% चाहिए ही चाहिए प्लस वन के साथ, ठीक है। कौन से ऐसे केसेस हैं जहां पर एब्सोल्यूट मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है? पार्लियामेंट का जो नॉर्मल बिजनेस कंडक्ट किया जाता है या फिर स्टेट लेजिस्लेचर का जो नॉर्मल बिजनेस कंडक्ट किया जाता है, वहां पर जनरली इस मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा जो जनरल इलेक्शंस होते हैं वहां पर जब सरकार बनाने की बारी आती है तो 50% प्लस वन की आवश्यकता होती है। आप लोग जानते हैं ना, 50% से ज्यादा अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास बहुमत नहीं है तो वो सरकार नहीं बना सकता। आप उसे एब्सोल्यूट मेजोरिटी भी कह सकते हैं। मतलब अगर किसी पार्टी के पास 273 सीट्स नहीं है लोकसभा में तो वो सरकार नहीं बना सकती। तो ये मतलब आपने समझा एब्सोल्यूट मेजोरिटी के बारे में। आप इसे कभी भी कंफ्यूज नहीं करेंगे सिंपल मेजोरिटी के साथ। अब आइए तीसरे मेजोरिटी की बात करते हैं, that is effective majority. देखिए इफेक्टिव मेजोरिटी के बारे में हम अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं बिकॉज ये लगभग सेम हो जाता है एब्सोल्यूट मेजोरिटी की तरह ही। इसका भी मतलब यही होता है 50% of effective strength of house, 50% of effective strength of house. अब देखिए इफेक्टिव स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है? इफेक्टिव स्ट्रेंथ का मतलब ये होता है कि जो टोटल स्ट्रेंथ है आप उसमें से वैकेंसीज हटा दीजिए। जैसे कुछ सीट्स वैकेंट हो जाती हैं, वैकेंट होने की केसेस क्या हो सकते हैं, सपोज करिए किसी को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, किसी को डिफेक्शन के चलते बाहर कर दिया गया, या किसी की आकस्मिक मृत्यु हो गई। हालांकि इस स्थिति में छह महीने के अंदर इलेक्शंस होते हैं, लेकिन छह महीने तक तो सीट वैकेंट रह सकती है ना। तो उस स्थिति में अगर कोई ऐसी स्थिति बनी है तो आप वहां पर उन सीट्स को हटा दीजिए जो वैकेंट हैं, और उसके बाद आप पूरे हाउस की जो स्ट्रेंथ है उसकी मेजोरिटी निकालेंगे तो हम उसे इफेक्टिव मेजोरिटी कहेंगे। अगर कहीं संविधान में लिखा है all the then members, all the then members अगर कहीं पर लिखा है किसी लाइन में, तो उसका मतलब इफेक्टिव मेजोरिटी से ही होता है। जैसे कि राज्यसभा में वाइस प्रेसिडेंट के रिमूवल के लिए जो आर्टिकल 67 बी है वहां पर यही लिखा गया है ऑल the then members. इसका साफ मतलब है कि इसके लिए इफेक्टिव मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाएगा। अब एक एग्जांपल दे देता हूं तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। राज्यसभा की बात ले लेते हैं। राज्यसभा की टोटल स्ट्रेंथ क्या होती है? 245 है अभी ना। मान लीजिए कि उसमें 45 वैकेंसीज हैं, हालांकि इतनी ज्यादा वैकेंसीज जल्दी होती नहीं है, स्टिल आप मान लो कि 45 वैकेंसीज है ताकि मेरा नंबर क्लियर हो जाए। तो इफेक्टिव स्ट्रेंथ क्या हुई राज्यसभा की? 200 हो गई इफेक्टिव स्ट्रेंथ, और हमें उसका 50% प्लस वन चाहिए, मतलब कि 101, 101 पर पास हो जाएगा। जबकि अगर आप एब्सोल्यूट मेजोरिटी निकलते तो 245 का 50% प्लस वन निकालना पड़ता, 245 का 50% प्लस वन जो होता वो एब्सोल्यूट मेजोरिटी होता, लेकिन 45 वैकेंसीज थी और हमने 45 वैकेंसीज को माइनस कर दिया तो 200 इफेक्टिव मेजोरिटी हो गई और उसका प्लस वन हम करेंगे दैट वुड बी 101, और ये होगी राज्यसभा की इफेक्टिव मेजोरिटी। इफेक्टिव मेजोरिटी का इस्तेमाल कहां किया जाता है? इसका इस्तेमाल किया जाता है जब राज्यसभा में रिमूवल किया जाता है वाइस प्रेसिडेंट का, या फिर स्पीकर, डिप्यूटी स्पीकर जो लोकसभा के हैं उनका रिमूवल किया जाए, स्टेट असेंबली के जो स्पीकर या डिप्यूटी स्पीकर हैं जब उनका रिमूवल किया जाता है तब इफेक्टिव मेजोरिटी का ही इस्तेमाल किया जाता है। आप लोग याद रखिएगा, इफेक्टिव मेजोरिटी के बारे में कंफ्यूज मत करिएगा। तो अब आइए हम स्पेशल मेजोरिटी की बात करते हैं। देखिए अगर कोई भी मेजोरिटी ऐसी है जो एब्सोल्यूट नहीं है, इफेक्टिव नहीं है और सिंपल नहीं है, तो आप उसे स्पेशल मेजोरिटी कह सकते हैं। देखिए स्पेशल मेजोरिटी में बेसिकली टू बाई थ्री का इस्तेमाल होता है, टू थर्ड की मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि टू थर्ड की मेजोरिटी का जो इस्तेमाल किया जाता है वो अलग-अलग तरीके से किया जाता है, और ये इस लिहाज से चार तरीके के होते हैं जिनके बारे में हमारे संविधान में अलग-अलग आर्टिकल्स में मेंशन किया गया है। चार टाइप्स होते हैं स्पेशल मेजोरिटी के। पहला टाइप है special majority as per article 249, 249 में इसके बारे में मेंशन किया गया है। टाइप 2 है जिसके बारे में आर्टिकल 61 में लिखा गया है। टाइप 3 है जिसके जो प्रोविजंस हैं वो आपको आर्टिकल तीन सौ अड़सठ में मिल जाएंगे, और टाइप फोर है जिसमें आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के प्रोविजंस तो हैं प्लस आधे से ज्यादा स्टेट्स का रेटिफिकेशन भी रिक्वायर्ड होता है। तो आइए एक एक करके चारों टाइप्स के बारे में जान लेते हैं ताकि फिर हमें कभी स्पेशल मेजोरिटी के बारे में कंफ्यूजन ना हो। देखिए, special majority type one, special majority type one जिसके बारे में आर्टिकल दो सौ उनचास, टू फोर्टी नाइन में मेंशन किया गया है, इसका मतलब होता है two third members present and voting, मतलब पूरे हाउस के जितने लोग प्रेजेंट हैं और वोट कर रहे हैं उसके टू थर्ड की आवश्यकता अगर पड़ती है तो आप उसे स्पेशल मेजोरिटी टाइप वन कह सकते हैं। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के बारे में अगर बात करें तो राज्यसभा की मान लीजिए हम बात करते हैं, राज्यसभा की जो टोटल स्ट्रेंथ है that is to forty five, लेकिन जो लोग प्रेजेंट हैं और वोट कर रहे हैं उनकी संख्या आप मान लीजिए, सपोज कर लीजिए कि सिर्फ एक सौ पचास है, ठीक है, तब स्पेशल मेजोरिटी क्या होगी? स्पेशल मेजोरिटी का तब मतलब होगा टू थर्ड, टू थर्ड का मतलब होगा सौ और प्लस वन यानी कि एक। टू थर्ड का मतलब होता है कि आप एक सौ पचास को तीन हिस्से में बांट लीजिए, फिफ्टी प्लस फिफ्टी प्लस फिफ्टी और इसका दो हिस्सा। टू थर्ड का मतलब होता है तीन का दो हिस्सा, तो तीन हिस्से पचास पचास के हुए और इसका दो हिस्सा मतलब सौ हुआ, और सौ में एक जोड़ दीजिए मतलब एक सौ एक जो मेजोरिटी होगी that would be at that condition special majority type one. इसका इस्तेमाल कहां किया जाता है? इसका इस्तेमाल जैसा कि आर्टिकल दो सौ उनचास में मेंशन किया गया है, जब राज्यसभा एक रिजोल्यूशन पास करके पार्लियामेंट को इंपावर करता है कि वो स्टेट लिस्ट में संबंधित किसी विषय पर कानून बना सकते हैं, इस स्थिति में स्पेशल मेजोरिटी टाइप वन का इस्तेमाल किया जाता है, यानी two third present and voting के लिहाज से उस बिल को पास किया जा सकता है। हालांकि जो ऐसे कानून बनाए जाते हैं वो केवल एक साल तक ही वैलिड होते हैं, हालांकि एक साल के बाद आप उसे फिर से एक्सटेंड कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब आइए बात करते हैं स्पेशल मेजोरिटी टाइप टू की, जिसके बारे में हमारे संविधान में आर्टिकल इकसठ में मेंशन किया गया है। देखिए, इसमें two third of total strength की बात की जाती है, मतलब जितनी स्ट्रेंथ है टोटल उसका टू थर्ड हमें चाहिए कि उस रेजोल्यूशन को पास करने के लिए। इनफैक्ट ये काफी हद तक बहुत ही टफ मेजोरिटी मानी जाती है, और इस अगर ये काफी टफ मेजोरिटी है तो इसका इस्तेमाल कहां किया जाएगा आप गेस कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल प्रेसिडेंट को इंपीच करने के लिए किया जाता है। तो देखिए, अगर हम लोकसभा की बात करें तो लोकसभा की जो टोटल मेंबरशिप है that is five forty five. उस कंडीशन में जो स्पेशल मेजोरिटी टाइप टू होगा यानी कि टू थर्ड ऑफ टोटल होगा that would be three sixty four, जबकि राज्यसभा की जो टोटल मेंबरशिप है that is to forty five. इस स्थिति में जो स्पेशल मेजोरिटी टाइप टू होगी यानी कि two third of total membership that would be one sixty four. इसका इस्तेमाल किया जाता है प्रेसिडेंट को इंपीच करने के लिए, जिसका प्रावधान हमारे संविधान में अनुच्छेद इकसठ में दिया गया है। तो ये हमने समझा स्पेशल मेजोरिटी टाइप टू के बारे में। अब आइए चलते हैं टाइप थ्री पे। देखिए, स्पेशल मेजोरिटी टाइप थ्री जिसके बारे में हमारे संविधान में तीन सौ अड़सठ में मेंशन किया गया है, इसका मतलब होता है two third present and voting plus absolute majority, यानी कि जो two third present and voting होना चाहिए वो फिफ्टी परसेंट ऑफ टोटल से कम नहीं होना चाहिए।
Two third of present in voting जो है मेजोरिटी है, वो एब्सोल्यूट मेजोरिटी से कम नहीं होना चाहिए, यानी कि 50% ऑफ टोटल से कम नहीं होना चाहिए। ये जो मेजोरिटी का टाइप है इसका इस्तेमाल अक्सर संविधान संशोधन में किया जाता है। या फिर देखिए, to pass a constitutional amendment bill in Rajya Sabha in addition to getting the support of 123 members, the bill should be favoured by more than two third of the members present and voting. या मान लेते हैं कि कोई संविधान संशोधन है जिसमें राज्यसभा में हम बात कर रहे हैं, तो टू थर्ड की मेजोरिटी चाहिए। अगर मेजोरिटी टाइप थ्री चाहिए हमें, स्पेशल मेजोरिटी टाइप थ्री चाहिए, तो जो टू थर्ड होना चाहिए वो 123 से कम नहीं होना चाहिए। 123 का मतलब दुगना करेंगे तो 246 आएगा, मतलब जो एब्सोल्यूट मेजोरिटी है राज्यसभा में वो 123 है। तो जो two third of present and voting Rajya Sabha में होगा वो 123 से ज्यादा होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए हर स्थिति में। तो ऐसी कौन सी कंडीशंस हैं जहां पर स्पेशल मेजोरिटी टाइप थ्री का इस्तेमाल किया जाता है? इसका इस्तेमाल किया जाता है अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल पास किया जाना है जो कि हमारे फेडरल स्ट्रक्चर को चेंज करने की कोशिश नहीं कर रहा है, तो इस मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी बात, अगर हम रिमूव कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजेस को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को या फिर कैग को, तो इस स्थिति में हमें स्पेशल मेजोरिटी थ्री का इस्तेमाल करना होता है, यानी two third present and voting not less than absolute majority, वो एब्सोल्यूट मेजोरिटी से ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा नेशनल इमरजेंसी को अगर हमें अप्रूव करना है दोबारा तो हमें इसी मेजोरिटी की आवश्यकता होती है। और अगर स्टेट लेजिस्लेचर किसी जो लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है उसके अबॉलिशन या क्रिएशन का कोई प्रस्ताव रखते हैं तो उसके लिए भी इसी मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं स्पेशल मेजोरिटी टाइप फोर के बारे में। देखिए, स्पेशल मेजोरिटी टाइप फोर का इस्तेमाल तब किया जाता है जब कोई ऐसा संविधान संशोधन प्रस्तुत किया जा रहा है जो कि हमारे फेडरल स्ट्रक्चर में बदलाव करना चाहता है। अगर हमारे संविधान के फेडरल स्ट्रक्चर में कोई बदलाव किया जा रहा है तो इस मेजोरिटी का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि फेडरल स्ट्रक्चर में अगर बदलाव हो रहा है तो उसका प्रभाव राज्यों पर पड़ेगा, और अगर प्रभाव राज्यों पर पड़ेगा तो राज्यों की संस्तुति आवश्यक होगी। इस स्थिति में अगर कोई ऐसा प्रस्ताव है तो उसमें two third members present and voting के साथ साथ हमें 50% से ज्यादा राज्यों की सहमति भी आवश्यक हो जाएगी, और जो राज्य अपना बिल पास करेंगे वो सिंपल मेजोरिटी से करेंगे। ये क्वेश्चन भी यूपीएससी पूछ चुकी है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे हम बात करते हैं, मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट के जजेस के इलेक्शन की किसी प्रावधान में आप बदलाव करना चाहते हैं, उनके अधिकारों में कोई बदलाव करना चाहते हैं, या फिर प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन का प्रोसीजर है आप उसमें कोई बदलाव करना चाहते हैं, तो फिर आपको राज्यों की भी सहमति लेनी होगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो इंडिपेंडेंट जुडिशरी जो होती है वो फेडरल स्ट्रक्चर के लिए बहुत आवश्यक है, और प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होता है उसमें भी स्टेट्स का पार्टिसिपेशन होता है। अगर उसमें कोई बदलाव किया जा रहा है तो स्टेट्स की सहमति आवश्यक होनी चाहिए। तो इस स्थिति में स्पेशल मेजोरिटी टाइप फोर का इस्तेमाल किया जाएगा। फिर से क्लैरिफाई करता हूं, इसमें two third present and voting के साथ साथ आधे से ज्यादा राज्यों की सहमति भी आवश्यक होगी और जो राज्य अपनी सहमति देंगे वो सिंपल मेजोरिटी से देंगे। ये पूरा हमने सारी मेजोरिटी के बारे में समझ लिया। एक बार मैं आपको रिवाइज करवाता हूं पूरा एकदम शुरुआत से। चार तरीके की मेजोरिटी होती है। Simple majority 50% plus one present and voting, उसके बाद absolute majority 50% of total strength of house, उसके बाद effective majority 50% of total strength minus vacancies, उसके बाद हम चौथी स्पेशल मेजोरिटी की बात कर रहे हैं, इसमें टू थर्ड का इस्तेमाल होता है। इसमें हमने चार टाइप्स की बात की। पहला type two third present and voting, दूसरा टाइप टू थर्ड ऑफ टोटल, तीसरा type two third of present and voting but not less than absolute majority, और चौथा टाइप स्पेशल मेजोरिटी का जिसमें two third present and voting plus consent of more than half of the state that would be conveyed by simple majority. तो ये हमने सारे टाइप्स के मेजोरिटी के बारे में चर्चा की। मुझे उम्मीद है कि क्लियर हो गया होगा। आप लोग अच्छे से इस चीज को नोट्स वगैरह बना लीजिएगा, समझ लीजिएगा, ताकि इस पर क्वेश्चन आए तो आप लोग दोबारा गलत ना करें। तो चलिए, अगर आपको ये लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं, ठीक लग रहा है कि बढ़िया है, यूजफुल है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नहीं किया है तो कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है। वीडियो को लाइक कर सकते हैं, दिल करे तो शेयर भी करिएगा। For that moment, thanks for watching this discussion, thanks a lot.